Hello friends, कैसे हो आप सभी? Welcome back again. वैसे बैक और अगेन साथ में यूज नहीं होता। uh, तो मैं क्या कर रहा था, मैं अभी आपको PROFIT AND LOSS का ASSIGNMENT करवा रहा था। तो आज मैं आपके लिए एक मेथड लेके आया हूँ, वो क्या है, डीके मेथड। ठीक है, अगर आपको पसंद आए तो फॉलो करना, वरना कोई जोर जबरदस्ती नहीं है कि आपको ये करना ही करना है। ठीक है, पर मैं गारंटी देता हूँ आपको हंड्रेड परसेंट ये समझ में आएगा और आपको अच्छा भी लगेगा, क्योंकि ये आपका टाइम अस्सी परसेंट तक घटा देगा जो आप अभी मेथड फॉलो कर रहे हो। ठीक है, अभी चलो, अभी फिलहाल मैं पहले कुछ और क्वेश्चन करता हूँ, उसके बाद वो मेथड पे हम बात करेंगे। ठीक है, हम अभी सेवेंटी फाइव तक कर चुके हैं। सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन था। सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन में क्या गिवन है कि कोई आर्टिकल है, अगर बोला गया कि वो ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट पे बेचा गया है, अगर वो तेरह सौ कम पे खरीदता और तीन हजार कम पे बेचता, ठीक है, तो उसे लॉस होता नौ से एक बटा ग्यारह परसेंट। ठीक है, अब मुझे बोला गया ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट का प्रॉफिट है, तो इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, सीधा एक बटा नौ, ग्यारह निन्यानवे, एक सौ, सौ बटे नौ परसेंटेज का, फिर सौ, मतलब कि नौ का लेके आया दस में बेच दिया, कहना ये चाह रहा है, मतलब कि नौ का लेके आया दस में बेच दिया। अब बोल क्या रहा है कि अगर वो तेरह सौ लेस में खरीदता, ठीक है, यहाँ पे तेरह सौ लेस करता और आपका तीन हजार रुपये यहाँ पे लेस करता, तो प्रॉफिट कितना हो रहा है, नौ से ही एक बटे ग्यारह। तो मैं क्या बोल सकता हूँ, निन्यानवे सौ अपॉन ग्यारह इंटू सौ, मतलब कि ग्यारह का लेके आया होगा और दस में उसने बेच दिया, उसको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है ये। ठीक है, ये क्या है, लॉस है। तो कितना हो गया मेरे पास, ग्यारह का लेके आया और दस में बेच दिया, ये था। अब क्या करना मुझे, इनका डिफरेंस पहले, इनका इनका डिफरेंस क्या होगा, ये दस नब्बे और एक सौ दस, एक सौ दस माइनस नब्बे, ठीक है, और ये किसके बराबर हो जाएगा, ये तेरह सौ और ये मेरा ये तेरह हजार, ये मेरा तैतीस हजार, तो तैतीस हजार माइनस तेरह हजार, तो कितना बचा, ये बीस यूनिट बचेगा। तो ये किसके बराबर हो गया मेरा, जीरो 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 दो, मतलब कि बीस हजार। ठीक है, मुझे चाहिए क्या वैल्यू, नौ यूनिट की चाहिए, तो एक की कितनी हो जाएगी, एक हजार, तो नौ की कितनी हो जाएगी, ये नौ है, मुझे इसकी चाहिए, तो नौ की आपकी नौ हजार। ठीक है फ्रेंड्स, मेरे पास इसका ये आंसर हो जाएगा। अब <clears throat> आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, सेवेंटी सेवन।
सेवेंटी सेवन में क्या है कि an article was sold at तेईस परसेंट प्रॉफिट। अगर उसने चार में कम में खरीदा होता और बीस लेस में बेचा होता तो प्रॉफिट उसका दस परसेंट कम हो जाता, ठीक है ना। मतलब बोला क्या है कि उसने एक आर्टिकल खरीदा है, सो बेचा है, सॉरी एक आर्टिकल बेचा है कि तेईस परसेंट प्रॉफिट पे, तो तेईस परसेंट को मैं तोड़ तो सकता नहीं हूँ कि तेईस बटे सौ करूंगा, कटेगा ही नहीं। तो मैं क्या करता हूँ, सौ पे लेके आया और एक सौ तेईस से बेच दिया। थोड़ी सी कैलकुलेशन लेंथी पड़ेगी इसमें। तो अब क्या किया इसने कि अगर उसने चार रुपये कम पे खरीदा होता, ठीक है ना, और चार बीस रुपये कम पे बेचा होता तो उसका प्रॉफिट कितना होता, दस परसेंट घट जाता, मतलब कि तेरह परसेंट होता। तो तेरह परसेंट का मतलब सौ में लेके आया होगा तो एक सौ तेरह में बेचा होगा, ठीक है। फिर कीजिए, ये आपको थोड़ा लेंथी पड़ेगा, लेंथी पड़ेगा, वैसे ईजी है, दिखने में लग रहा है कि ऐसे आपको कभी क्वेश्चन देगा ही नहीं इस टाइप का जो आपको लेंथी पड़े। ये ग्यारह तीन सौ, ये बारह तीन सौ, तो बारह तीन सौ में से ग्यारह तीन सौ घटाऊंगा तो ठीक है, ये इक्वल टू ये चार से करता हूं तो ये चार सौ बावन आ गया, ठीक है। ये मेरा सॉरी बड़ा दो हजार आ गया, ये मेरा चार सौ बावन आ गया, ठीक है, कर दिया मैंने। अब करना क्या आपको, इसका डिफरेंस लेता हूं तो जीरो जीरो, ये जीरो, ये एक, तो एक हजार हो गया। ये मेरा चार सौ बावन घटाऊंगा तो अब बावन को अगर सौ में से घटाऊं क्या बचेगा, अड़तालीस। देखिए अगर कभी भी हम हंड्रेड का गैप लेके चलते हैं तो कैसे करते हैं, जैसे बावन है, अगर मैं बोलूँ सौ में से घटाऊं तो क्या बचेगा, तो तरीका क्या है इसका, इसमें ऐसा नंबर जोड़िए इसको दस बना दे, दस क्या बनाएगा इसको आठ बनाएगा, और इस वाले में ऐसा नंबर जोड़िए इसको नौ बना दे तो चार बनाएगा। ये तरीका होता है। अब कोई मुझसे पूछे कि इकसठ में मैं इकसठ को सौ में से घटाऊं तो क्या बचेगा, तो सिंपल है, इसमें नौ कर दो, दस बन गया मेरा ये, इसको मैं नौ बनाऊंगा मतलब कि इसमें तीन जोड़ दूंगा, तो मतलब कि ये होगा, ठीक है। ये पास कुछ ट्रिक्स होती है, आपको आ जाएगी। और एक तरीका हो रहा है, अगर कोई भी नंबर मुझे ग्यारह से मल्टीप्लाई करना हो, कैसे, अगर ग्यारह से मुझे करना है इकतीस को मल्टीप्लाई, तो मैं क्या करूंगा, ये पहले वाला एच डी बीच में इन दोनों का सम तीन एक चार, ठीक है, लास्ट में ये वाला as it as it is, ठीक है। और अभी मैं कोई कॉम्प्लिकेटेड नंबर लेता हूँ जिसमें मेरा रिमाइंडर बचेगा, मतलब जैसे मैं पाँच और छः ले लिया, मेरे को बोला ग्यारह से गुना करना है, तो क्या करूँगा, पहले वाला एज it is, ठीक है, और लास्ट वाला भी मैं एज it is रखता हूँ, ठीक है। अब बीच में इनका सम आएगा छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह का मैं एक रखूंगा और हासिल यहाँ पे ले जाऊंगा, ठीक है, कैरी यहाँ कर देगा तो कितना जाएगा, छः हो जाएगा, तो आंसर क्या होगा, छः सौ सोलह आ जाएगा, ठीक है। ये ट्रिक्स होती है, ये मतलब कि इलेवन का मल्टीप्लाई करना ये बहुत ईजी होता है, फैक्टर बनाओ मल्टीप्लाई कर दो, हंड्रेड से करना ट्वेंटी फाइव वगैरह, इनकी सब ट्रिक्स होती हैं। वो मैं आपको स्पेशल कोई वीडियो बनाऊंगा, डाल दूंगा। अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो मुझे डाल दीजिए कमेंट में कि सर एक वीडियो ट्रिक्स के ऊपर भी बना दीजिए जो कैलकुलेटिव ट्रिक्स है, ठीक है। अब इनमें क्या करना है, ये वन थाउजेंड है, ये कितना बचा पंद्रह सौ अड़तालीस, अब पूछा क्या है, सौ की वैल्यू पूछी है, आपके पास कितनी है, हज़ार यूनिट की वैल्यू है, तो सौ की वैल्यू कैसे निकालूंगा मैं, इसको दस से डिवाइड है, इसको भी दस से डिवाइड, तो कितना बचेगा, हंड्रेड यूनिट की वैल्यू कितनी होगी मेरे पास में, एक सौ चौवन पॉइंट आठ। ये मेरा क्या हो जाएगा, सी पी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये कौन सा क्वेश्चन था मेरा, सेवेंटी सेवन था। ठीक है, अब सेवेंटी एट करते हैं। अब देखिए, अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ डिकेज मेथड। देखिए करना क्या आपको, अब आज के टाइम पे हम प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट करते हैं, पैसों के ऊपर, कि हाँ भाई मेरे को सौ का बोला था और मैंने एक सौ बीस में बेच दिया तो मुझे बीस परसेंट का प्रॉफिट हो गया। ठीक है, पर एक जमाना था जब हमारे पास मॉनेटरी टर्म तो थी नहीं, मतलब कि पैसे तो थे नहीं, हम तब कैसे करते कैलकुलेट, मतलब कि आर्टिकल पे कैसे, मान के चलो एक बंदा है, उसके पास पांच आर्ट उस उसने कहा कि भाई तुझे पांच आर्टिकल देने हैं, उसने क्या किया, बाय मिस्टेक छह दे दिए। ठीक है, तो इस इस बंदे ने इसको पांच की बजाय छह दे दिए, पांच देने थे। ठीक है, तो अब क्या बोलेगा ये, इसको लॉस हुआ फायदा हुआ है, भाई पांच आर्टिकल देने थे छह दे दिए तो लॉस हुआ है। अब मॉनेटरी टर्म में देखूं पांच रुपए थे छह रुपए में बेच दिया तो क्या बोलूंगा मैं, फायदा हुआ है। पर अगर मैं ये बात करता हूं कि भाई पांच पांच आर्टिकल थे, ये क्या मेरी आर्टिकल फॉर्म है। ठीक है, आर्टिकल फॉर्म मतलब कि ये मेरी कोई क्वांटिटी होगी, कोई यूनिट होगी, मतलब कुछ आ, मात्रा होगी, कुछ भी वेट हो सकता है मेरा, नंबर ऑफ हो सकते हैं, पेंसिल दे दी, पेन दे दिए, ठीक है, ये क्वांटिटी होगी। अगर मुझे ये करना है, मुझे चल गया पता कि मैंने पांच देने थे, मैंने छह दे दिए भाई, ठीक है, और छह दे दिए। अब मुझे पूछा गया कि भाई तेरे को लॉस कितना हुआ, तो कैसे बताओगे? अब आप लॉस कैसे कैलकुलेट करोगे, जो आपने गिवन है, जो आपके पास एक्चुअल में क्वांटिटी आपने दी है, ठीक है, मतलब छह नीचे रखूंगा और एक ही रखूंगा और ये सौ कर दूंगा, मतलब कि मेरे पास ये लॉस आ गया, पहले बंदे का लॉस है ये, ठीक है। अब दूसरी बात करता हूं मैं, ठीक है, दूसरी बात क्या है, अगर यही सिस्टम अब दूसरा बंदा करता तो आप क्या करते, मतलब कि मैं बोल दूं कि भाई छह मुझे छह आर्टिकल देने थे, मैंने पांच दे दिए, ठीक है, मैं सिर्फ कन्वर्ट चेंज कर रहा हूं, मतलब कि ये सेलर है इस टाइम पे, ये क्या है, बायर है, ठीक है, ये सेलर है, सेलर ने सेल किए, कितने किए, पांच कर दिए, छह करने थे, तो उसे प्रॉफिट हो गया एक आर्टिकल का, तो कितने पे होगा, जो उसने दिए हैं, मतलब कि जो क्वांटिटी एक्चुअल उसने निकाली है, ठीक है, मतलब कि एक बटे पांच, तो कितना होगा ये, तो बीस परसेंट का प्रॉफिट कमा लिया। किसने कमा लिया, इस बंदे ने कमाया, ठीक है। वो कब है, जब वो हेराफेरी करता है। तो ऐसी दुकानदार की बात कर, बात करते हैं हम, कैसे, जैसे वेट मेथड है। अब आपको ये बोल देगा कि भाई मैंने कोई सामान तोला और उसमें क्या हुआ मुझे कि मुझे देना था हजार ग्राम, मैंने चीट कर दिया वो, मेरे पास कोई सामान चीनी लेने आया तो मैंने उसे नौ सौ ग्राम दे दी। अब नौ सौ ग्राम चीनी दे दी तो मेरा प्रॉफिट कैसे हुआ? अब यहाँ पे कैसे कैलकुलेट करोगे आप? ये क्वांटिटी तो है आपके सामने, क्या है, क्वांटिटी है ना। तो मेरे को या तो मैं रेशो में तोड़ लेता हूँ, सिंपल तरीका सेम रहेगा, बात वही पड़ेगी ना, ठीक है। तो दस मतलब कि मेरे को देनी कितनी थी दस, मैंने दे दी नौ, मतलब कि मैंने खुश हो गया भाई, मैंने अपना एक जो एक यूनिट है या एक ग्राम मैंने बचा लिया, ठीक है। मतलब कि मैंने कितने बचाया, एक ग्राम। अब जो मैंने क्वांटिटी दी है वो मैं नीचे लिखूंगा हमेशा, ठीक है। यहाँ पे हमेशा ये लिखूंगा मैं, मतलब कि मैंने एक ग्राम बचाया है नौ पे, मुझे मुझे देने थे नौ और मैंने दे दिए कितने, मुझे प्रॉफिट कितना हुआ है एक बाय नौ पे इंटू हंड्रेड, मतलब कि वन बाय ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट मुझे प्रॉफिट हो गया। ये बात कर रहा हूँ जब मैं वेट की बात कर रहा हूँ कि ठीक है कि मुझे इतना बचाना था। अब देखिए अगर यही बात आपको बोल दी जाए परसेंटेज में कि उसने बोला कि वेट में वेट में कितनी हेराफेरी की है दस परसेंट की, मान के चलो मैं बोलता हूँ कि वेट में या सेंटीमीटर में, मीटर में, किसी में भी हेरा हेराफेरी की है दस परसेंट की। दस परसेंट की हेराफेरी का मतलब क्या हो गया कि दस रुपये पे एक रुपये की हेराफेरी की है, ठीक है। और कुल बोलूँ तो मुझे देनी थी दस यूनिट, मैंने दे दी कितनी, नौ यूनिट, ठीक है। कभी भी डिसऑनेस्ट होगा तो मतलब प्रॉफिट ही कमाएगा, लॉस नहीं लेगा वो। अगर बोल दिया कि उसने हेरा फेरी की है तो मतलब उसने प्रॉफिट कमाया है। मतलब कि दस रुपए की चीज़ थी, मैंने उसको कितनी दे दी नौ, मतलब कि दस देनी थी मुझे, मैंने उसको नौ ग्राम तोल के दे दी, ठीक है। तो प्रॉफिट कितना हो गया मेरा एक का, कितने पे हुआ एक बटे नौ पे, ठीक है। तो मतलब क्या होगा, ये दस परसेंट का उसने क्या किया, हेरा फेरी कर दी वेट के अंदर, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि मैं कैसे कर रहा हूँ। या मैं अगर पैसों की भाषा में बोलूँ तो मैं इसको अब क्या बोल सकता हूँ कि भाई नौ रुपये में मैंने एक रुपया प्रॉफिट कमा लिया, मतलब कि नौ की चीज़ ले गया था मैंने दस में बेच दी। अब आपको ये बात समझ में आ गई कि आपने देखा होगा जस्ट अब अब जो मैंने आर्टिकल की क्वांटिटी आपकी निकाली निकाली थी उनका इनका देखिए आप, मतलब कि अब मैंने दस बटे नौ कर दिया सीधा सीधा, ठीक है। ये तरीका होता है मेरे पास निकालने का, ठीक है। अब जैसे कि मैं मैं पहले बात की थी हज़ार ग्राम की, कि भाई हज़ार ग्राम पे उस उसने क्या किया कि हज़ार ग्राम तोलना था, उसे नौ सौ ग्राम तोल दिया। तो अब मैं क्या करूँगा, मुझे कुछ नहीं करना, अब इसको उलट देना है, ठीक है। मतलब कैसे, हज़ार ऊपर रहेगा और नौ सौ नीचे रहेगा, मतलब कि दस बटे नौ। ये क्या हो गया, मतलब कि नौ की चीज़ लेके आया था तो दस रुपये में उसने बेच दी, ठीक है। मैंने मतलब कि आर्टिकल फॉर्म को रुपए की फॉर्म में चेंज कर दिया PROFIT AND LOSS में, ठीक है। अब यही चीज़ आपकी आगे भी काम आएगी, ठीक है। देखिए अब ये बात थी बेचते वक्त की। अब मैं बात करता हूँ आपके पास एक फॉर्म क्या होती है क्वेश्चन की, कि भाई कोई दुकानदार था, ये बंदा है, इसने क्या किया, खरीदते वक्त प्रॉफिट कमा लिया। मान के चलो खरीदते वक्त इसने क्या किया, ये मतलब कि आपको ये बोल दिया कि खरीदते वक्त आपका प्रॉफिट कमाया कितना, मान के चलो मेरे को बोला भाई तू तोल ले खुद ले जा, मैंने क्या किया, मैंने तोलना था नौ सौ ग्राम, मैंने हज़ार ग्राम तोल लिया, मतलब कि मेरे पास क्वांटिटी क्या आई है, हज़ार ग्राम आ गई है, और मैंने तोलना कितना था, नौ सौ ग्राम तोलना था, तो मेरा प्रॉफिट कितना हो गया यहाँ पे। अब आप देख रहे होंगे अगर मैं खरीदते वक्त कोई भी कोई भी दुकानदार प्रॉफिट लेगा तो उसका सिस्टम आपका वही बनेगा जो आपका उसका प्राइस की फॉर्म में बनता है। मतलब कि मैंने कितना प्रॉफिट लिया यहाँ पे, सौ का, सौ ग्राम का प्रॉफिट कितने पे लिया है। अगर मैंने गबला किया है, मुझसे पूछा कि भाई तूने कितना प्रॉफिट कमाया, तो मैं क्या बोलूंगा, मुझे लेने कितने थे, नौ सौ लेने थे, मतलब कि नौ सौ रुपये लेने थे, और मैंने सौ में सौ ग्राम नौ सौ ग्राम लेने थे, सौ ग्राम का प्रॉफिट कर दी, आपका प्रॉफिट कमा लिया, तो मेरा क्या हो गया, मतलब एक बटा नौ का प्रॉफिट कमा लिया। मतलब कि नौ की चीज़ थी मैंने दस में खरीद ली, दस मतलब कि दस रुपये कमा लिया उस पर, कहने का मतलब ये है, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया होगा, मतलब खरीदते वक्त हमारा जैसे हम मनी टर्म में करते हैं दस परसेंट का प्रॉफिट है, दस और ग्यारह ऐसे ही चलेगा, ठीक है। पर बेचते वक्त क्या होगा, बेचते वक्त मेरा क्या करना है, मुझे मुझे बस एक बात याद रखनी है कि आर्टिकल फॉर्म में होता क्या है कि मैं हमेशा कुछ भी कैलकुलेट करूंगा PROFIT AND LOSS, तो मैं बेस में क्या रखूंगा, जिसको मैंने दिया है या जिससे मैंने लिया है, ठीक है। मतलब कि जो मेरे पास पड़ा है वो मैं कभी भी नीचे यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है। जो मेरे पास पड़ा है वो कभी यहाँ पे नहीं आएगा, मेरे पास क्या आएगा, जो दूसरे बंदे के पास पड़ा हुआ है या मिला हुआ है, ठीक है। अब चलिए, अगर आपको नहीं समझ में आया तो मैं आपको इससे अभी क्वेश्चन करवा रहा हूँ, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब अठहत्तर करते हैं। अठहत्तर में क्या है कि एक शॉपकीपर है, उसने अपने गुड्स है, वो दावा करता है बेचने का कि मैं अपने जितने भी सामान बेच रहा हूँ सी पी पे, मतलब क्रय मूल्य पे कोई फायदा या कोई मतलब कि ना नुकसान ना फायदा कमा रहा हूँ, ठीक है। जीरो रुपये पे, जीरो मुनाफे पे बेच रहा हूँ, ठीक है। पर वो करता क्या है, वो वेट में हेराफेरी करता है, कितना, नौ सौ ग्राम यूज करता है वो वेट, ठीक है। मतलब करना कितना उसको हजार ग्राम यूज करना था। अब देखिए, अब सी पी की वजह से तो कोई प्रॉफिट लॉस मेरा हुआ नहीं है। अब प्रॉफिट कहाँ से कमाएगा, वेट से कमाएगा। मतलब कि कहने का मतलब ये है कि जो एक्चुअल वेट कितना यूज कर रहा है वो, मतलब करना क्या था, हजार ग्राम जो उसे कस्टमर को देना था, हजार ग्राम देना था, पर वो दे कितना रहा है, नौ सौ ग्राम दे रहा है। अब नौ सौ ग्राम दे रहा है, ठीक है। अब कस्टमर के पास इतने गए हैं तो दुकानदार से पूछो भाई तेरा कितना प्रॉफिट हुआ, तो क्या बोलेगा, भाई सौ रुपये कमा लिए मैंने, कितने पे कमाए, नौ सौ पे जो उसको दिए हैं, मतलब कि सौ ग्राम कमा लिया मैंने, कितने पे, नौ सौ पे। यूनिट से यूनिट कट गया, हंड्रेड से हंड्रेड, एक बाय नाइन का। तो मेरा प्रॉफिट अगर मेरे से पूछे तो कितना प्रॉफिट हुआ मेरा यहाँ पे, one by nine into hundred, मतलब कि ग्यारह से ही एक बटा नौ प्रतिशत। ये क्या हुआ मेरा प्रॉफिट, ये मेरा आंसर होगा, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे करते हैं सेवेंटी नाइन।
सेवेंटी नाइन में क्या है, क्वेश्चन निकाल लेता हूँ कि एक शॉपकीपर है, sell his good at C P but cheat to the extent of the ten percent while buying as well as selling by using false weight. उसने क्या किया है कि खरीदते वक्त दस परसेंट की चोरी कर रहा है वो, ठीक है, और बेचते वक्त दस परसेंट चोरी कर रहा है। पर इसने बोला क्या है, वजन में घपला कर रहा है वो, ना कि पैसों में। मतलब कि ये मेरा दुकानदार था, इसने क्या किया कि दस परसेंट का घपला कर रहा है। दस परसेंट का मतलब एक बटा दस, मतलब कि दस रुपये पे वो एक रुपये का घपला कर रहा है, ठीक है। <clears throat> अगर मैं ये रुपए की बात करूं, अगर मैं आर्टिकल फॉर्म की बात करूं तो इसको उल्टा कर दीजिए, मतलब कि उसको लेने कितने थे नौ, तो चोरी से कितने ले रहा है वो दस, ठीक है। ये आ गया मेरे पास। या मैं बोलूँ तो मैं दो लिखता हूँ, यहाँ पे क्या है दस परसेंट परचेजिंग करते वक्त है और दस परसेंट क्या है बेचते वक्त है, ठीक है। ये ऑटो फोकस में प्रॉब्लम हो रही है आज, तो मैं इसको क्या करूंगा, जब जब भी खरीदते वक्त बात करूंगा मैं, ये सिंपल वे में चलेगा। मतलब कैसे कि भाई इसने इतना प्रॉफिट कमा लिया, ठीक है, मतलब कि लेने कितने थे इसको नौ, दस ले लिए, तो प्रॉफिट कितने पे कमाया इसने, सॉरी इसने लेने कितने थे, मतलब क्या इसका कि उसको बोला, उसने बोला कि भाई मैंने तो दुकानदार ने बोला भाई तू इसमें हजार ग्राम तोल ले, उसने क्या किया नौ सौ ग्राम तोल लिया, मतलब कि लेने कितने थे उसने दस और लिए कितने नौ ले लिए, ठीक है, मतलब कि दिखावे के लिए लिए हैं पर लिए उसने दस ही हैं और घपला कर गया इतना, ठीक है, तो इतना प्रॉफिट हो गया। अगर मैं बेचते वक्त की बात करूं, अब बेचते वक्त में आपका उल्टा होगा, मतलब कि दस परसेंट का मतलब क्या है एक बटा दस, ठीक है, मतलब कि कोई आर्टिकल बोला गया दस देने हैं, इसने क्या क्या किया उसको नौ दे दिए, मतलब कि नौ दे दिए तो बेस में नौ आ जाएगा और ऊपर क्या आएगा आएगा प्रॉफिट कितने कमाया, एक का कमाया है, एक का प्रॉफिट कमाया मतलब कि नौ लेके आया था दस में बेच दिया, ठीक है। तो अब इसको मैं निकाल लेता हूँ, सिंपल है, तो ग्यारह बटे नौ, तो प्रॉफिट कितने हुआ दो का हो गया, तो दो बटे नौ, नौ पे हुआ है तो सौ पे कितना होगा, ये हो जाएगा मेरा दो सौ बटे तीन परसेंट, ठीक है फ्रेंड्स। अब मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन करवाता हूँ। एट्टी एट्टी पे क्या करना है कि एक दुकानदार दस परसेंट लाभ पर तरबूज बेचता है किंतु वजन में दस परसेंट का घपला करता है, उसका लाभ बताओ। देखो अगर लाभ दस परसेंट लाभ पर बेचा है तो रुपयों में क्या होगा, मतलब कि दस की चीज़ ले गया था ग्यारह में बेच दी, ये हो गया मेरा फायदा, ठीक है। अब सेकंड केस क्या है, ये मेरा फर्स्ट केस था। सेकंड केस में क्या किया, वो दस परसेंट प्रॉफिट कमाता है किससे, ये वजन से कमाता है, मतलब कि वजन से कमा रहा है, तो इसका मतलब क्या हो गया हो गया कि दस पे एक कमा रहा है, मतलब कि उसने दस आर्टिकल देने थे, उसने क्या किया, नौ आर्टिकल दे दिए। ये वजन की फॉर्म में, इसलिए मैं ऐसे लिखता हूँ, दस आर्टिकल देने थे, नौ दे दिए, तो प्रॉफिट कितना कमाया, एक पे एक कमाया, कितने पे कमाया, नौ पे, तो एक बटे नौ प्रॉफिट हो गया। तो इसको मतलब कि नौ पे एक कमाया है, तो नौ की चीज़ कितने बेच दी इसने, दस रुपये में बेच दी, तो दस बटे नौ इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, ठीक है। आपको करना क्या है, सिंपल आपको यही करना है बस। अगर मैं कभी भी ऐसा है दस परसेंट प्रॉफिट है, ठीक है, अगर आर्टिकल फॉर्म में आए या वजन की फॉर्म में, वेट की फॉर्म में आए, सेंटीमीटर मीटर जो भी आए, बस रुपया छोड़ के, ठीक है, मैं क्या करूँगा, एक कम करूँगा इसके नीचे से, ठीक है। अब एक कम किया और ऊपर मेरा एक रहेगा ऐसे ऐसे ऐसे। अब बोलते हैं कि उसने वजन में मतलब कि लॉस खाया है या फायदा खाया है, पर फायदा, हमेशा फायदा ही लेगा, चीटर होगा तो, ठीक है, तो ऊपर एक बढ़ जाएगा सीधा, ठीक है। तो क्विक काट दीजिए, ये कितना बचेगा, ग्यारह बटे नौ, तो कितना, इसमें भी आपका इतना ही हो गया, दो सौ बटे नौ परसेंट का आपका प्रॉफिट हो गया, ठीक है। अब इक्यासी में क्या करना है कि a shopkeeper marks his good above बीस percent more and offer discount of ten percent and weight सौ ग्राम लेस। इसने बोला क्या है कि उसने अपने जो शॉपकीपर ने क्या किया कि अपने गुड्स बीस परसेंट तो ज़्यादा आपके क्या कर दिए, ऊपर बढ़ा दिए। मान के चलो मेरे पास कोई क्वांटिटी थी, मैंने बीस परसेंट तो क्या किया, इंक्रीज कर दिया, ठीक है, और फिर क्या किया, दस परसेंट का मैंने डिस्काउंट दे दिया, ठीक है, और फिर क्या किया मैंने, हज़ार ग्राम सौ ग्राम का घपला कर लिया, ठीक है। अब समझे चलिए, बीस परसेंट कमाया प्रॉफिट, मतलब कि पाँच की चीज़ होगी मैंने छः में बेच दी, दस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया, मतलब कि कोई चीज़ दस की थी नौ नौ में बेच दी मैंने, डिस्काउंट हो गया। अब घपला किया है सौ रुपये का, अब सौ का घपला किया है तो कितने पे किया है ये, अब आपको ये निकालना है। अब कहने का मतलब ये है, कभी बोले घपला किया ग्राम में तो एक्चुअल बात हमारा एक किलो होता है, मतलब कि हज़ार ग्राम देने थे, मैंने कितने दे दिए, नौ सौ दे दिए, जितने दिए हैं वो यहाँ पे लिख दिया। घपला कितने का किया है, सौ का किया है, ठीक है, तो एक बढ़ा के लिख देंगे हम, मतलब कि हज़ार ग्राम पे हमने इतने घपला कर दिया, ठीक है। तो इसको क्या करूँगा, ये काट दिया मैंने, इससे ये कट गया, इससे ये कट गया, तो कितना बचा छः बटे पाँच। तो ओवरऑल प्रॉफिट कितना गया मेरा, एक बटे पाँच इंटू सौ, मतलब कि बीस परसेंट, ठीक है फ्रेंड्स।
अगर आप शुरू शुरू में कर रहे हैं तो आपको थोड़ी डिफिकल्टी होगी मेथड समझने में, पर बाकी कोई बड़ी बात नहीं है, आप अपने आप सीख जाओगे, ठीक है। अब मैं करता हूँ एटी टू। एटी टू में क्या है कि एक शॉपकीपर है, उसने उसने अपना जो गुड्स है बीस परसेंट अबव मार्क कर दिया, ये एमपी में उसने क्या किया बीस परसेंट बढ़ा दिया। फिर डिस्काउंट क्या किया इसने, दस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया, ठीक है, ये दस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया। अब इसने क्या किया, offer cheat extent of the ten percent while buying और सेलिंग फास्ट वेट। देखिए अब दस परसेंट का चीट कब किया है, जब उसने बाय किया है, ठीक है, और दस परसेंट का चीट कब किया है, जब उसने बेच दिया। इस क्वेश्चन में आपके साइड आउट क्लियर हो जाएंगे क्योंकि इसमें मिक्स है, डिस्काउंट एमपी सब कुछ है। अब देखिए मैंने मार्क प्राइस बढ़ा दिया, जो मेरा रेट था बीस परसेंट हाई कर दिया, मतलब कि मेरा अगर पाँच था मैंने छः कर दिया, ठीक है। डिस्काउंट में दस परसेंट दिया है, अगर दस परसेंट डिस्काउंट दिया उसका मतलब क्या हो गया कि दस रेट था मेरा, मैं नौ में बेच दिया, ठीक है। बस आपको ऐसे करते जाना है। अब बोला इसने अगर मैंने बाय करते वक्त वेट में घपला किया है, किसमें किया है, वजन में घपला, ये ये भी वजन में घपला है, ठीक है। अगर वजन में घपला किया है दस परसेंट तो हो गया क्या, देखिए बाय करते वक्त आपका जैसे ये चलता है, आपका प्रॉफिट चलता है, ऐसे ही चलेगा, मतलब कि दस की चीज़ थी मैंने ग्यारह में ले ली, ठीक है, ये मैंने वजन, वजन में घपला किया ना, मेरे को बोला गया भाई आपको दस लेना है, दस के जी ले जाओ और पैसे दे जाओ, तो मैंने क्या किया, नहीं नहीं भाई मैंने तो नौ लिया है, मैंने लिया दस है, नौ लिया है, मैं आपको नौ के पैसे दे देता हूँ, ठीक है, वो मैंने घपला किया है। और सेल करते वक्त किया है, सेल करते वक्त क्या होगा आपका, मैंने आपको बताया था दस परसेंट मतलब एक बटा दस होता है कि भाई दस आर्टिकल बोले गए, मैंने नौ बेच दिए, जो बेचे वो नीचे आएंगे, अब नौ पे एक का प्रॉफिट है, मतलब कि नौ है तो मैंने दस में बेच दिया। अब आपको समझ में आ गया होगा, मैंने काट दिया ये नौ से नौ, ये मेरा क्या बचा छियासठ बटे पचास, कितना सोलह, तो मतलब कि सोलह का प्रॉफिट पचास रुपये पे, सौ पे कितना होगा बत्तीस परसेंट। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपका <clears throat> ऐसे हो गया। आपको करना है तिरासी। एटी थ्री में क्या है कि एक डिसऑनेस्ट डीलर है, सेल गुड्स एट सिक्स सही मतलब छः बटे छः से एक बटे चार परसेंट पे बेचता है लॉस पे, ठीक है ना, cost price, but use the चौदह ग्राम इंस्टेड ऑफ सोलह ग्राम। अब आप एक बात देखिए, इसने क्या बोला है कि डीलर है वो सेल करता है लॉस पे, कितने पे, छः से एक बटा चार परसेंट लॉस है, ये क्या है लॉस है, ठीक है। और यहाँ पे क्या करता है, वेट में फर्क करता है कि उसने क्या किया, सोलह ग्राम की बजाय चौदह ग्राम कस्टमर को दे रहा है वो, ठीक है, यहाँ पे हो गया एक तो, ठीक है।
तो उससे होना लाभ और हानि बतानी है। अब देखिए कैसे करेंगे। अब मुझे देने, अब ये पहले यहाँ पर करते हैं छः चौ चौबीस, पच्चीस बटे चार, मतलब कि पच्चीस बटे चार इंटू सौ, ये सोलह, मतलब कि कोई सोलह की चीज़ थी, ये मेरे पास आ गया एक बटा सोलह। अभी लॉस हुआ है, लॉस का मतलब सोलह पे एक रुपये का लॉस हुआ है, मतलब कि कोई चीज़ सोलह की थी, मैंने कितने बेच दी, पंद्रह में, ठीक है। अब मैं इसका पर निकालता हूँ, इसमें क्या है कि मुझे बोला गया भाई सोलह आर्टिकल देने हैं, मैं क्या सोलह ग्राम वेट तोलना है, मैंने तोल दिया चौदह, ठीक है, मेरे को दो ग्राम का फायदा हो गया, पर कितने पे हुआ है, चौदह पे हुआ है, ठीक है, मतलब कि दो ग्राम का फायदा हुआ है चौदह पे, ठीक है। तो कितना हुआ है चौदह पे दो का फायदा, मैंने चौदह देने थे, मैंने सोलह में बेच दिया। अब मैं रुपये बदल लेता हूँ, आपको उल्टा करना है, सोलह बटे चौदह करना है, ठीक है। जब भी आपको ऐसा कुछ बोले, अगर बोल दे दस परसेंट का बेनिफिट, दस परसेंट का घपला किया है, मतलब कि दस लाया होगा तो मतलब कि देने थे नौ, बस। अब अब आपको इतना समझ में आ गया तो उल्टा कर दो बस आप एक बार, ठीक है। ये आ गया। अब मैं कर देता हूँ, सोलह से सोलह कर दिया मेरा, तो कितना बचा ये पंद्रह बटे चौदह, तो एक का प्रॉफिट है, एक का प्रॉफिट कितने पे, चौदह पे, तो सौ पे कितना होगा, पचास बटे सात परसेंट, या मैं सात सही एक बटा सात परसेंट प्रॉफिट, ठीक है फ्रेंड्स। अब मैं करता हूँ एट्टी फोर। एट्टी फोर में क्या है कि एक डिसऑनेस्ट सेलर है, sell the good at the, आपका वही है छः से एक चार परसेंट के लॉस पे बेच रहा है वो, ठीक है, on the cost price but use साढ़े बारह परसेंट लेस वेट। देखिए अब इसने क्या किया है, पहले तो इसने अपना लॉस भी दिखा दिया कि मैं लॉस में बेच रहा हूँ, और घपला काम कर दिया, वेट में कर दिया, मतलब कि ये छः से एक चार परसेंट का या क्या किया है इसने लॉस लिया है, ठीक है, ये मनी फॉर्म में है। अब आर्टिकल फॉर्म में कितना तोला इसने, ये बारह से एक बटा दो परसेंट कम तोलता है इसने, ये गिवन है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, मैंने पहले अब करवा दिया था, एक बटा सोलह आएगा तो मतलब कि पंद्रह सोलह, सोलह की चीज पंद्रह में बेच दी, यहाँ पे लॉस ले लिया इसने। अब इसका मतलब क्या है, पच्चीस बटे दो इंटू सौ, मतलब कि आठ, एक बटा आठ है इसका मतलब, एक बटा आठ है। मतलब क्या है का मतलब ये है कि इसको बोला गया भाई तूने आठ आर्टिकल देने हैं कस्टमर को, इसने क्या किया उसको सात आर्टिकल दे दिए, मतलब कि बोला क्या आठ देने हैं, इसने सात आर्टिकल दे दिए, ये आर्टिकल है याद रखना। तो मैंने फायदा कितना कमाया, एक का फायदा कमा लिया, कितने पे, सात पे कमाऊंगा ना जो कस्टमर को दिए हैं, तो एक बटा सात का बेनिफिट हो गया, तो मतलब कि आठ बटा सात है कुल मिला के। बस आपको ऐसे रखना है, ये आठ ऊपर रहेगा और सात नीचे रहेगा, बस आप इस फॉर्म में ले आके आ जाइए परसेंटेज को, वेट वाली को, आपको बस ये ऊपर आठ रहेगा नीचे सात रहेगा, ठीक है। अब मैं कर लेता हूँ आठ दूनी सोलह, तो ये पंद्रह बटे चौदह आ गया, वही है एक का फायदा चौदह पे, तो सौ पे कितना हो जाएगा सात सही एक बटा सात परसेंट, ये मेरा प्रॉफिट हो गया। अब पिचासी करता हूँ। पिचासी में क्या है कि एक dishonest dealer sell his good at ten percent profit, ठीक है, but use false meter, so his overall profit तीस percent, find the centimetre in one metre का जो उसने घपला किया है। उसने बोला क्या है कि भाई दस परसेंट का प्रॉफिट तो कमा रहा है, जो सी पी पे कमा रहा है वो, ठीक है। और बोला क्या है इसने कि मीटर में एक मीटर पे कुछ का घपला किया है, मतलब कि उसने बोला उसको सौ सेंटीमीटर देने थे और उसने क्या किया एक्स सेंटीमीटर कस्टमर को दे दिए, ठीक है। एक मेरे पास ये कंडीशन दे रखी है। अब बोला क्या है कि भाई दस परसेंट प्रॉफिट है, मतलब दस की चीज लेके आया था ग्यारह में बेच दी, ठीक है। अब ये कितने का हो गया मेरा कि मैंने सौ देने थे कस्टमर को, मैंने कितने दे दिए, एक्स सेंटीमीटर दिए हैं। तो मैंने आपको बताया था सौ ऊपर रहेगा एक्स नीचे रहेगा, तो सौ ऊपर रहेगा एक्स नीचे रहेगा, ठीक है। अब बोला क्या है कि ओवरऑल जो उसको प्रॉफिट हुआ ना तीस परसेंट का हुआ है, तो प्रॉफिट मेरा यहीं पे आता है। तो तीस परसेंट का मतलब मतलब कि दस में लेके आया होगा, तेरह में बेचा होगा, ये मेरा ओवरऑल प्रॉफिट हुआ है। तो काट देता हूँ मैं, ये कट गया, ये कितना गया मेरा ग्यारह सौ, एक्स वैल्यू कितनी आएगी ग्यारह सौ बटे तेरह, ये मेरा सेंटीमीटर हो गया। जो मैंने कस्टमर को दिया था वो मैंने इतना दिया होगा, ठीक है। देना मुझे सौ सेंटीमीटर था, मैंने दे दिया कितना ग्यारह सौ बटे तेरह सेंटीमीटर दे दिया, ये मैंने घपला किया है। अब छियासी में क्या है कि एक बेईमान दुकानदार है, वो क्रय मूल्य पर पंद्रह परसेंट की हानि उठाता है और एक किलोग्राम को एक्स ग्राम में मापता है, ठीक है ना। तो पच्चीस परसेंट का उसको ओवरऑल लाभ होता है, तो एक्स का मान बताना है। वही क्वेश्चन है सेम की तरह, सेम जब पहले था। इसने बोला कि पंद्रह परसेंट की हानि है, ये लॉस है। अब घपला कहाँ कर रहा है कि इसको बोला गया कि भाई हजार ग्राम देने कस्टमर को, ठीक है। कस्टमर सोच रहा है हजार ग्राम दिए, पर इसने दिए कितने कस्टमर को, एक्स ग्राम दे दिए हैं, ठीक है। तो कैसे करते हैं आपको पता ही है कि पंद्रह परसेंट की हानि है तो पंद्रह बटे सौ करूंगा तो कितना बचेगा, पाँच तीन पंद्रह और बीस, मतलब कि बीस की लेके आया, तीन का घाटा खाया है, मैं सत्रह में बेची होगी, मतलब कि बीस की लेके आया है और सत्रह में बेच दी। अब लॉस आपको पता ही कैसे करना है, ये वाला ऊपर रहेगा ये वाला नीचे, आपको बस इस फॉर्म में लेके आना है, कुछ भी दे दे, परसेंटेज दे दे, आर्टिकल दे दे, ठीक है ना, आप समझ जाओगे कैसे करना है, ठीक है। तो इसने फायदा कितना ओवरऑल पच्चीस परसेंट का बेनिफिट है। अगर पच्चीस परसेंट है तो पच्चीस बटे सौ, पच्चीस चौके सौ, चार का लेके आया पाँच में बेच दिया, कहना ये चाहता है ये। बस अब खेल लो, पाँच दूनी दस, ये हंड्रेड, ये चार पंचे बीस, ये पाँच चौक बीस, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई सत्रह चौके अड़सठ, छः सौ अस्सी रुपये, सॉरी छः सौ अस्सी ग्राम। मतलब कि उसने क्या किया, हजार ग्राम देने थे, छः सौ अस्सी ग्राम उसने कस्टमर को दे दिए, ठीक है।
आप ये मत समझिएगा मैं जैसे कर रहा हूँ ये अलग है, कुछ सेम ही है मेरा जैसे था, मतलब कि मेरे को इतना चल गया था ना पता कि हज़ार पे मैं मतलब हज़ार देना था, मैंने एक्स ग्राम दे दिया, ठीक है। I hope आपको मज़ा आ रहा होगा आज, क्योंकि मुझे नहीं लगता आपको मेथड पता होगा। अगर आपको मेथड पता था, अगर नहीं पता था तो मुझे कमेंट में डाल दीजिए कि हमें मेथड गुरुजी पता था ये, तो मैं ये डीके मेथड जो मैंने थंबलाइन पे लगाया हुआ है ये हटा दूंगा, ठीक है। तो झूठ मत बोलना तो मैं तुम्हारी माँ की कसम। A dishonest dealer profess to sell his good at the cost price but by using false weight thus he gain eleven सही eleven one ratio nine percent. उसने बोला है कि, बोला क्या उसने कि भाई एक दुकानदार है, वो कहता है कि मैंने अपनी चीज़ों को क्रय मूल्य बेचा है, ठीक है ना, पर वो करता क्या कि वजन में गड़बड़ी कर देता है। अब वजन में गड़बड़ी की है, कितनी की है, ग्यारह से एक बटा नौ, मतलब कि सिर्फ उसका प्रॉफिट यही देगा। अब ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट की गड़बड़ी है तो ग्यारह निन्यानवे बटे सौ, सौ बटे नौ परसेंटेज का हंड्रेड नीचे, ये कट गया, मतलब कि देने थे नौ आर्टिकल, उसने दे दिए कितने, आठ आर्टिकल। गड़बड़ी ये की है ना उसने बेचते वक्त, ठीक है। मतलब प्रॉफिट कितना कमाया, एक, कितने पे, आठ पे, ठीक है। उल्टा करना है, मतलब कि नौ बटे आठ हो गया मेरा। अब मेरे पास ये तो हो गया। अब इसने बोला क्या है, अच्छा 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 ये मेरा प्रॉफिट है, सॉरी ये प्रॉफिट था मेरा, चलो प्रॉफिट तो निकल गया मेरा, ठीक है। अब इसने बोला क्या है कि इसने गड़बड़ी की है एक किलोग्राम वजन पे, तो एक किलोग्राम वजन ये था मेरा, एक किलोग्राम मतलब हजार ग्राम था, तो इसने यहाँ पे कुछ ग्राम की गड़बड़ी की होगी, ठीक है। तो इसने इस प्रॉफिट के बराबर आया इसका, मैं कर देता हूँ, तो हजार ग्राम मैंने ऊपर कर दिया और एक्स नीचे कर दिया, इसको काट दो। अब ये फिर भी गलत है, मैंने प्रॉफिट वजन में निकाला ना, ये मुझे निकालना तो पैसों में था। चलो दोबारा निकालता हूँ। सत्तासी में क्या किया मैंने कि प्रॉफिट कमाया उसने ग्यारह से एक बटा नौ, ठीक है। अगर इतने इतना प्रॉफिट कमाया तो मतलब क्या होगा, नौ की चीज़ लेके आया होगा, एक बटा नौ नौ की चीज़ लेके आया, दस में बेच दी, ये मेरा प्रॉफिट है, ठीक है। नौ की चीज़ लेके आया, दस में बेच दी। अब इसने बोला क्या है, ये जो प्रॉफिट कमाया किससे कमाया इसने, इससे कमाया, मतलब कि हजार ग्राम की जगह कुछ फास्ट वेट यूज किया यहाँ पे, मतलब देना इतना था दे दिया इतना, तो मतलब कि हजार ग्राम बटे एक्स ग्राम, यूनिट से यूनिट कैंसिल, हजार से हजार कैंसिल, तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया नौ सौ। मतलब कि उसने क्या किया, नौ सौ ग्राम वेट दे दिया, ठीक है फ्रेंड्स। देना कितना था, हजार ग्राम। अब करते हैं अट्ठासी, अब अठासी में क्या है, after offering a discount of twenty three percent a seller gain profit of twenty one percent. देखिए इसका फॉर्मूला होता है, होता क्या है, देखिए सी पी ये एम पी होता है, ठीक है। होता क्या है मेरे पास, मैं क्या करूंगा कि अगर डिस्काउंट बोलता है तो हंड्रेड माइनस डी, ये आप याद कर लीजिए, और प्रॉफिट बोलता है तो हंड्रेड प्लस ट्वेंटी वन। ये मेरी रेशियो हमेशा किसकी आएगी, सी पी की आएगी। और कैसे आएगी मतलब आपको बता देता हूँ। मान के चलिए सी पी है, ये मेरे पास एम पी है, ये मेरे पास एस पी हो गया। मेरे पास सौ था, मेरे को बोल दिया भाई कि दस परसेंट डिस्काउंट दे रखा है। अगर दस परसेंट डिस्काउंट है तो मतलब क्या होगा, इसका नब्बे में बेचा होगा, ठीक है। और बोल रहा है प्रॉफिट कमाया कितना है, बीस परसेंट प्रॉफिट कमाया है। अगर बीस परसेंट प्रॉफिट कमाया है तो ये सेवेंटी फाइव हो गया, ठीक है। अब मैं ये फॉर्मूला लगाता हूँ यहीं पे, ये सी पी है, ये एम पी है। अब डिस्काउंट कितना मेरे पास दस है, सौ में से दस घटाऊंगा नब्बे, और एम पी कितना है मेरा, सॉरी प्रॉफिट कितना मेरा बीस परसेंट है, तो सौ प्लस ये प्रॉफिट आएगा यहाँ पे, तो ये एक सौ बीस हो जाएगा। अब इसकी देखिए तीन और चार रेशो सेम है, ये देखिए पच्चीस तीन पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, तीन और चार रेशो सेम है, और इनका मैं प्रॉफिट निकालूंगा वो भी सेम आएगा। मतलब कहने का मतलब ये है कि इस तरीके से कर लो या इस तरीके से कर लो, बात एक ही है, ठीक है। तो मैंने ये इसलिए किया ताकि मेरा एम पी और सी पी इजीली आ जाए। अब क्वेश्चन में क्या गिवन है कि तेईस परसेंट का डिस्काउंट दिया है। अगर तेईस का डिस्काउंट दिया है, मुझे सौ में से घटाऊंगा कितना बचेगा, तो ये सात है, दस, ये मेरा ये सत्तर हो गया। प्रॉफिट कितना कमाया मैंने, इक्कीस परसेंट का, तो एक सौ इक्कीस का कमाया है। तो बोला कितने इसने कि क्रय मूल्य और अंकित मूल्य का रेशियो बताना है, तो ये मेरे सी पी आ गया, एम पी आ गया, इनका रेशियो निकाल दो। ग्यारह से कट गया, ग्यारह से और ग्यारह, तो मेरे पास ये रेशियो आ गया, ठीक है। अब नवासी करते हैं। नवासी में क्या गिवन है कि by how much amount M P should exceed to the C P in order to gain seventy percent even after giving discount ten percent. बस सी पी और एम पी की जब जहाँ भी बात करें आपको ये लगाना है कि सी पी क्या है, हंड्रेड माइनस डिस्काउंट कितना है, दस है, तो नब्बे हो गया ये। और एम पी होता है हंड्रेड प्लस प्रॉफिट, तो हंड्रेड प्लस सत्रह एक सौ सत्रह हो गया, ठीक है। आपको बोला कितना है कि कितने परसेंट एम पी हाई करना है। अब आपको पता है एम पी इतना है, सी पी इतना है, इसने बोला कि कितने परसेंट हाई करूं कि दस परसेंट डिस्काउंट देने के बाद मुझे प्रॉफिट कितना हो जाए, सत्रह परसेंट हो जाए। तो कितना डिफरेंस है ये, दस और सत्ताईस कितना था ये, दस और सत्रह सत्ताईस का डिफरेंस था। तो सत्ताईस मैं ऊपर हाई करूंगा एम पी को, कितने परसेंट हो गया ये, नौ तीस सत्ताईस है, मतलब कि तीस परसेंट। क्या करूंगा मैं, एम पी को हाई करूंगा। अब नाइन्टी देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है आपकी वीडियो का।
एक व्यापारी अपनी वस्तुओं के अंकित मूल्य पर पंद्रह परसेंट की छूट देता है, तो ये सी पी है, ये मेरा एम पी है। पंद्रह परसेंट की छूट दी है तो सौ में से पंद्रह घटा देता हूँ मैं, पिचासी बच गया। अगर एम पी पे क्या है, लाभ कितना हुआ है उन्नीस परसेंट का, तो एक सौ उन्नीस हो गया। अब इसने बोला क्या है कि सी पी से एम पी कितना हाई करूँ, मतलब एम पी को सी पी से कितना ज़्यादा बढ़ाऊँ कि मेरा लाभ उन्नीस परसेंट हो जाए। अब मेरे पास रेशियो आ गई दोनों की। अब मैं क्या करता हूँ, इनका डिफरेंस क्या निकालूंगा, इनका देखिए मैंने कैसे किया था, मैं आपको फिर बता दूँ। सौ था, मैंने डिस्काउंट निकाल दिया, सौ था प्रॉफिट जोड़ दिया मैंने, ठीक है। इनका डिफरेंस क्या होगा, डिफरेंस इन दोनों का समी तो होगा खाली उन्नीस सौ पंद्रह का, तो पूरा घटाने की जरूरत नहीं है, सीधा जोड़ दिया करो। नौ पाँच चौदह चौंतीस हो गया, तो ये कितना था मेरे पास पिचासी बनने बचेगा, ये एक सौ उन्नीस था, तो चौंतीस बटे पिचासी इंटू सौ, सत्रह दूनी सत्रह पंजे पाँच दूनी, तो मतलब कि चालीस परसेंट मुझे M P S C P से हाई करना पड़ेगा उन्नीस परसेंट प्रॉफिट कमाने के लिए। ये मेरा आंसर हो गया। चलिए फ्रेंड्स आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.